दोस्तों, रसोई घर में रखी रोटी के साथ ये गलती कभी मत करना, नहीं तो आपका जीवन अत्यंत कष्टकारी हो सकता है। जीवन में गरीबी का सामना करना पड़ सकता है, मान सम्मान की होगी हानि। दुनिया की कोई भी औरत रसोई घर में रखी रोटी के साथ भूल कर भी ना करे तीन काम। दोस्तों, रसोई घर जो घर का मुख्य भाग होता है, रसोई घर में तरह तरह के भोजन पकवान बनाए जाते हैं। उन्हीं में से कुछ खास है रोटी, जिसके बगैर खाना अधूरा माना जाता है। आपको बता दें, महिलाएं अक्सर रसोई घर में खाना बनाते समय कई ऐसी गलतियां कर देती हैं जिसके कारण घर में दरिद्रता आ जाती है, जीवन कष्टकारी हो जाता है। घर में एक के बाद एक बच्चे से लेकर बड़े तक बीमार हो जाते हैं, घर की कामयाबी रुक जाती है, घर में राहु केतु का वास हो जाता है। आपको बता दें, अक्सर महिलाएं अपने रसोई घर में रोटी बनाते समय कई ऐसी गलतियां करती हैं जिसका पूरा दोष परिवार के हर एक सदस्य पर आ जाता है। यहां तक कि रसोई घर से निकलने वाली गलत ऊर्जा जीवन को पूरी तरह से बर्बाद कर देती है। पति की तरक्की में बाधाएं आने लगती हैं। माना जाता है कि जो भी महिला रसोई घर में रोटी बनाते समय ये तीन गलती अगर करेगी तो उसका बर्बाद होना स्वाभाविक है। इसीलिए कोई भी महिला रसोई घर में रोटी बनाते समय ये तीन गलती भूल से भी ना करे, इससे घर में कंगाली आ जाती है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता अन्नपूर्णा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, नंबर एक, सबसे पहले तो आपको बता दूं, महिलाओं को इस बात का ज्ञान होना चाहिए कि बच्चे बड़े या बुजुर्ग किसी को भी थाली में तीन रोटी परोस कर नहीं देना चाहिए। तीन रोटियां तब निकाली जाती हैं जब किसी की मृत्यु हो जाती है, अर्थात मरने वाले के लिए तीन रोटियां निकाली जाती हैं। जेल में कैदियों को भी तीन रोटी दी जाती हैं। तीन रोटियां अशुभकारी मानी गई हैं। इन तीन रोटी की संख्या को जो भी खाता है उस पर नकारात्मकता का संचार बना रहता है। हर हाल में किसी भी परिस्थिति में एक साथ तीन रोटियां नहीं खाना चाहिए। अगर खाना हो तीन रोटियां तो एक साथ कभी ना खाएं, एक एक करके खा सकते हैं। दोस्तों, नंबर दो, अक्सर महिलाएं खाना बनाते समय कई ऐसे गंदे काम कर जाती है जिसकी वजह से पूरा परिवार बीमार पड़ जाता है, यहां तक कि घर का मुखिया कंगाल हो जाता है। इसीलिए किसी भी महिला को दुखी मन से खाना नहीं बनाना चाहिए और खाना बनाते समय इधर उधर नहीं खुजाना चाहिए। अक्सर महिलाएं अपने कान में हाथ डालती हैं, नाक में, बगल में, बालों में, यहां तक कि वो अपने निजी अंगों को भी खुजा लेती है, जिसके कारण बनने वाला खाना दूषित हो जाता है।
और जो भी इस भोजन को ग्रहण करता है वो निश्चित तौर पर राहु केतु का सामना करता है। ऐसा खाना दूषित हो जाता है। इसीलिए अगर आपके हाथ गंदे हो जाएं तो उन्हें दोबारा धोकर खाना बनाना चाहिए। गंदे हाथों द्वारा भोजन बनाने पर घर का हर एक सदस्य बीमार पड़ जाता है। ऐसा खाना जहर के समान होता है। इससे माता अन्नपूर्णा नाराज हो जाती है। दोस्तों नंबर तीन, सूर्यास्त के समय रसोई घर की कोई भी चीज पड़ोसियों को नहीं देना चाहिए। इससे धन की हानि होती है, घर में अन्न की कमी हो जाती है। रसोई घर में एक से ज्यादा चाकू छुरी नहीं होना चाहिए। इससे नकारात्मकता का संचार होता है और अन्नपूर्णा नाराज हो जाती है। रसोई घर में मकड़ी के जाले नहीं होना चाहिए। इससे राहु दोष उत्पन्न होते हैं। जलते तवे पर एकदम पानी नहीं डालना चाहिए। इससे भी राहु दोष उत्पन्न होते हैं और शनि की क्रूर दृष्टि पड़ जाती है। रसोई घर में जब आप रोटी बनाएं तो थोड़ा सा आटा चींटियों को डाल दें, इससे कर्ज कम होता है। हमेशा याद रखें, घर की पहली रोटी गाय के लिए निकालना चाहिए और आखिरी कुत्ते के लिए। अगर आप नियमित तौर पर ऐसा करते हैं तो माता अन्नपूर्णा सदैव आपके घर को अन्न भंडारों से भरे रखती है। व्यक्ति का ऐसा नियम उसे कभी पराजित नहीं होने देता। ऐसा व्यक्ति कई पुण्य को प्राप्त कर लेता है, जीवन में कभी कष्ट नहीं आते। दोस्तों सच्चे दिल से बोले जय माता अन्नपूर्णा। माता अन्नपूर्णा आपके घर में कभी कष्ट ना आने दे। माँ के लिए एक लाइक तो बनता है।